कोलकाता के एक प्रमुख सरकारी अस्पताल आर जी कार अस्पताल में एक महिला डॉक्टर की हत्या और बलातकार की घटना सामने आई है बीजेपी के नेता अमित मालविय ने इस घटना पर ममता बनरजी सरकार पर गंभीर आरोप लगाए हैं उन्होंने ट्वीट करके दावा किया है कि इस महिला डॉक्टर का नगन शव अस्पताल के डूटी रूम से बरामत हुआ है और राज्य सरकार इस मामले को दबाने का प्रयास कर रही है अमित मालविय ने आरोप लगाया कि कोलकाता पुलिस को इस मामले को आत्म हत्या के रूप में पेश करने के निर्देश दिये गए हैं ताकि इस जगन ने अपराद को छुपाया जा सके उन्होंने यह भी दावा किया कि मीडिया को घटना स्थल पर जाने की अनुमती नहीं दी जा रही है जिससे मामले को दबाने की कोशिशें साफ दिखाई दे रही है इस घटना ने राज्य में कानून व्यवस्था पर फिर से सवाल खड़े कर दिये हैं हालांकि राज्य सरकार और पोलकाता पुलिस की ओर से अभी तक इस मामले पर कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है मामले की सच्चाई क्या है यह जांच के बाद ही सपष्ट हो पाएगा टाल बाद पाने आप दार ऑलो अब तक ही उंस तक इस पर फिर से अधाधियों जांते पड़े सी अब रागया में अब तो मुख्रमाशी दशिक्षाइए अब कांव सुम्हेटा भांवाथ पेदश दीजांसा में अबुटी हुए अब शुक्तार भीयू कुष्स्टेश्ट अब उनीगाथ नानले नाजफिक्षाइु आदे रागया। खुझ कि अ य yineा चॉर्चर्ट के अचिम का राथ श्च चॉर्च्द अच झा भी उन्दाँ उच्च श्रॉ्च नॉस्च вес घुझ प्रेख ₠ender dual लोकि गजा ται कीज ज Agora वीजिए तें अची場 घ्याव गजानदास इढ ड़ा की ड़ा इस ढ थलाख फज पलसकी शिंग jourे टुão सुन रिलसका टुस्टी हारा सेंगा गिनगal खर वीमेर सादाचा घूलसके घंग टेलसका जिलसके तो कि टुन स對 मैं सका गनकी जिलसके त отвеч linha